Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे 25 important MCQs of unit 2 from pharmaceutical organic chemistry first BP 202T, जिसका कोर्स कोड है, जो कि B pharm second semester first year के स्टूडेंट्स, साथ ही साथ उन बच्चों के लिए जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। ये हमारा Unit 2 है, वो काफ़ी बड़ी है, इस वजह से हम लोग इसका पार्ट 1 और पार्ट 2 दो पार्ट में इसको डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वहाँ पर हम एल्केन, एल्कीन्स, Conjugated Dienes और उनके जो Hybridization और रिएक्शन पता उनके मैकेनिज्म के ऊपर जो क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पार्ट 2 वीडियो में जो Unit 2 के बचे हुए टॉपिक्स हैं उनके ऊपर हम क्वेश्चंस लेके आएंगे। इन सभी प्रश्नों के हम लोग सोल्यूशंस को देखेंगे, एक्सप्लेनेशन को समझेंगे, ताकि इनसे रिलेटेड कोई और क्वेश्चन आए तो आप उनको भी आसान तरीके से सॉल्व कर पाएँ। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है वो है select the incorrect statement regarding the alkanes. Alkanes के बारे में इस यहाँ पर जो बातें लिखी हैं उसमें से कौन सी गलत है। First option is it is otherwise known as paraffin, बिल्कुल सही बात है, एल्केन्स को हम लोग पैराफिन्स के नाम से भी जानते हैं। It is saturated hydrocarbons, ये बात भी सही है। जो एल्केन्स होते हैं वहाँ पे सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन कंटेनिंग बॉन्ड्स होते हैं और वो सारे के सारे डबल बॉन्डेड हमको सारे के सारे सिंगल बॉन्डेड दिखाई देते हैं, यानी कि यहाँ पे कोई भी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नहीं होता है, यानी ये बात भी सही है। In alkanes carbon and carbon bonds are single, carbon and carbon single bonds यहाँ पर देखने को मिलते हैं, उन्हीं को हम एल्केन्स कहते हैं। Next D option is alkanes have the general formula CnH2n, ये बात गलत है क्योंकि एल्केन्स में जितने कार्बन्स होते हैं उनकी दुगनी संख्या +2 यानी 2n + 2 मात्रा में हाइड्रोजन हमको देखने को मिलते हैं। तो जो फॉर्मूला होता है एल्केन्स का वो होता है CnH2n + 2। तो इसीलिए जो ऑप्शन डी है हमारा वो यहाँ पर सही आंसर होगा क्योंकि वो एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है regarding the alkanes. Next question is, ये जो स्ट्रक्चर आपके सामने दिखाई दे रहा है इसका नाम क्या है? अगर आप इसका नाम देखें IUPAC nomenclature के हिसाब से तो ये दोनों जो क्या नाम है लास्ट वाले कार्बन हैं वो आपस में जुड़े नहीं हैं। अगर ये जुड़े होते तब हम इन्हें साइकिलो के नाम से जानते, लेकिन क्योंकि ये एक चेन ही है, बस मुड़ गई है, जैसे कि आप लोग सिकड़ी लेते हैं उसको कहीं भी घुमा देते हैं, तो ये एक चेन स्ट्रक्चर ही है। और यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन्स हैं 1 2 3 4 5 6, 6 कार्बन के हिसाब से नाम होगा हेक्स। और क्योंकि ये एल्केन है इसीलिए ANE हम सफिक्स जो है वो जोड़ देंगे, नाम बनेगा हेक्सेन। तो ये जो नाम होगा वो क्या होगा, हेक्सीन। तो D option is the right answer. Next question is identify the incorrect statement. जो भी पॉइंट्स लिखे हुए हैं इसमें से इनकरेक्ट बात जो होगी उसको आपको ढूंढ निकालना है। पहला ऑप्शन है alkanes With repeated CH2 units constitute a homologous series, सही बात है, एक के बाद एक अगर हम लोग CH2 group जोड़ते जाएंगे तो जो सीरीज़ बनेगी कंपाउंड्स की उन्हें हम क्या कहेंगे, होमोलॉगस सीरीज़ कहेंगे। They have very less biological activity, देखिए सही बात है, बायोलॉजिकल एक्टिविटी जो होती है Alkanes की कम होती है। बहुत आपको जनरली कोई ड्रग ऐसी जनरली देखने को नहीं मिलती जहाँ पे सिर्फ Alkanes ही हों बिना किसी फंक्शनल ग्रुप के। Petroleum and natural gas are the main source of alkanes, बिल्कुल सही बात है, जो हमारे पेट्रोल पदार्थ हैं जैसे पेट्रोल, डीजल इत्यादि, या जो पेट्रोलियम गैसेज हैं, नेचुरल गैसेज हैं, ये सब के सब जो होते हैं वो Alkanes ही होते हैं, लंबी लंबी चेन होती हैं और वही जो है Alkanes के फॉर्म में हमें मिलते हैं। They are very reactive, ये बात गलत है क्योंकि Alkanes पे अगर कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं लगा, सिंपल Alkanes ही हैं तो उनकी रिएक्टिविटी कम होती है क्योंकि वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं और वो धीरे जो है वो रिएक्शन में जाते हैं इन रेफरेंस टू एल्कीन्स या एल्काइंस या कोई और एल्किल हैलाइड या कोई भी और कंपाउंड जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनसे अगर हम लोग कंपेयर करें तो ये they are very less reactive होते हैं, इसलिए जो ऑप्शन डी है हमारा वो यहाँ पे सही आंसर होगा क्योंकि यहाँ पर भी हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो था वो ढूंढना था। Next question is alkanes undergo halogenation like chlorination in it is an example of. Alkanes जो होती हैं वो एक बहुत ही बढ़िया रिएक्शन देती हैं जिसे हम कहते हैं free radical substitution reaction. Free radical substitution reaction के अंतर्गत ही वो हेलोजिनेशन जैसे कि क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन इत्यादि रिएक्शंस देती हैं। और जो ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं इन्हें परफॉर्म जो होती हैं तीन स्टेप्स में होती हैं। इस पर कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला होता है हमारा चेन इनिशिएशन स्टेप, दूसरा होता है चेन प्रोपोगेशन स्टेप और तीसरा होता है चेन टर्मिनेशन स्टेप। और ये जो रिएक्शंस हैं इसमें जो इंटरमीडिएट यूज होते हैं वो होते हैं फ्री रेडिकल। तो जो आंसर होगा हमारा वो सी होगा, that is free radical substitution reaction. कई बार पूछा जाता है, इसमें कुछ क्वेश्चन और बनते हैं कि क्लोरिनेशन किस प्रकार से होगा, तो आप कहेंगे सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट बनेगा। कौन सा सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट बनेगा, बोलेंगे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बने, सॉरी प्रोडक्ट बनेगा। Next question is which set of appropriate bond angles and C1, C2 and N of the following molecule indicates the correct shape. जब भी बॉन्ड एंगल की बात होती है ऑर्गेनिक कंपाउंड में तो हमें सबसे पहली जो चीज़ याद आनी चाहिए वो होनी चाहिए Hybridization. जैसे कि ये सॉरी यहाँ पे तो एग्जांपल भी है, इस एग्जांपल के स्ट्रक्चर में जो आपका C1 है, C2 और N है, यहाँ पर आपको बॉन्ड एंगल्स बतानी है। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है कि हम उन पे जो Hybridization है उसको ढूंढें। तो जो हमारा C1 है अगर उसको ध्यान से देखिए तो वहाँ पर Hybridization के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि आप सिंपल बॉन्ड्स जो हैं वो गिन लीजिए, खास करके कार्बन के केस में। तो जो OH है, C double bond O है और एक कार्बन के साथ दूसरे कार्बन के साथ जो बॉन्ड बना है, तीन बॉन्ड बना रहा है हमारा पहला वाला कार्बन, तो डबल बॉन्ड को भी हम एक एक बॉन्ड में गिनते हैं। तो यहाँ पे कौन सा Hybridization है, sp2 Hybridization. दूसरे कार्बन के ऊपर चार बॉन्ड बन रहा है इसलिए वहाँ पे sp3 hybridization है। नाइट्रोजन के ऊपर याद रखिएगा कि वहाँ पे एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिसकी वजह से यहाँ पे जो Hybridization होगा वो भी sp3 होगा।
जब हम लोग sp3, sp2 या sp hybridization देखते हैं तो उनके बॉन्ड एंगल्स भी एक जनरल फॉर्म में हम पता कर सकते हैं। अगर sp3 hybridization है तो जो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है जिसकी वजह से बॉन्ड एंगल जो होता है वो 109 डिग्री एंड 109 डिग्री एंड 50 क्या नाम है सेकंड के बराबर हो सकता है, मिनट के बराबर हो सकता है, या 109.5 हो सकता है। दूसरा जो हमारे ट्राइगोनल प्लानर बनते हैं अगर sp2 hybridization होता है तो वहाँ पर जो बॉन्ड एंगल होती है वो 120 होती है, और sp जो होता है वो एक लीनियर मॉलिक्यूल होता है जिसकी वजह से वहाँ पर जो बॉन्ड एंगल आती है वो 180 आती है। तो अब आप आसानी से ये देखिए ट्रिकी क्वेश्चन था, हम चाहते तो यहाँ पे आपसे Hybridization भी पूछा जा सकता था, बॉन्ड एंगल भी पूछा जा सकता है। तो आप बॉन्ड एंगल आप बता सकते हैं। C1 पे अगर sp2 hybridization है तो 120 होगा, C2 पे sp3 है तो वहाँ पे क्या होगा 109 होगा। नाइट्रोजन को मैंने बोला कि वो भी sp3 है तो वहाँ पे भी क्या होगा 109 होगा। तो जो करेक्ट आंसर है वो क्या है हमारा D option, that is C1 is 120, C2 is 109 and N is also 109. Next question is what is the hybridization of carbon atom in CF4। अब पिछले क्वेश्चन को देख करके वो थोड़ा सा कठिन हो गया, उसको अगर आपको आ रहा है तो ये तो बिल्कुल आसान हो जाएगा। अगर हम स्ट्रक्चर देखें CF4 का, तो हम देख रहे हैं कार्बन जो है वो 4 फ्लोरीन के साथ जुड़ा हुआ है और ये 4 फ्लोरीन के साथ जुड़ करके एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बना रहा है। और मैंने वही ट्रिक लगाई है कि 4 बॉन्ड बना रहा है तो चारों बॉन्ड को गिन लीजिए, S P P P, total कितने बॉन्ड हैं, 4 बॉन्ड हैं, तो इसलिए जो Hybridization होगा वो क्या होगा sp3 होगा। इस ट्रिक से आप लोग इसको निकाल सकते हैं। The answer will be the D, क्योंकि जो CF4 होता है वो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बना रहा है, आपके सामने ही दिख रहा है, और टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर जहाँ भी होगा वहाँ पर sp3 hybridization ही हमें देखने को मिलेगा। So question number 7, which set of hybridization states of C1, C2 and C3 of the following molecule is correct? देखिए यहाँ पर फिर एक स्ट्रक्चर आपको मिला और आपसे पूछ रहा है जो C1, C2 और C3 हैं, लाल कलर से दिखाई दे रहे हैं, ये इनका आपको Hybridization बताना है। तो बस वही ट्रिक लगाइए, पहले वाले पे देखिए एक डबल बॉन्ड है, दो सिंगल बॉन्ड है, टोटल 3 बॉन्ड है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं मैंने कहा था, उसको एक गिन लीजिए। तो ये SPP इस तरीके से गिनिए तो C1 पे हमको क्या मिलेगा sp2, C2 पे हमें क्या मिलेगा टोटल दो ही, सॉरी एक हाइड्रोजन भी, उसको ध्यान दीजिएगा, 3 बॉन्ड बन रहे हैं, तो यहाँ पे भी हमको क्या दिखेगा sp2, जो कि हमारा C3 है उस पर सिर्फ 2 डबल बॉन्ड्स हैं, तो इसको हम कैसे गिनेंगे S और P, दो बॉन्ड मानते हुए, तो यहाँ पे जो Hybridization होगा C3 पे वो क्या होगा sp hybridization होगा। तो जो आंसर है हमारा बी ऑप्शन, वो सही आंसर है, क्योंकि C1 क्या है sp2 है, C2 भी sp2 है और C3 जो है वो sp hybridization में है, तो आंसर क्या होगा B. Next question is paraffin wax is saturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon, alcohol या ईथर। अभी आप सॉरी ईस्टर, अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि जो हमारे Alkanes होते हैं वो उनको हम लोग पैराफिन्स के नाम से भी जानते हैं। और Alkanes क्या होते हैं? Alkanes हमेशा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स ही होते हैं, इसीलिए जो पैराफिन वैक्स होगी वो भी क्या होगी हमारी जनरली सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। उसका फॉर्मूला जो है कुछ इस प्रकार से होता है कि कार्बन काफ़ी ज़्यादा होते हैं, लंबी चेन है ये, कार्बन 20 से 40 हो सकते हैं, इसीलिए हाइड्रोजन जो होगा वो 2n+2 के हिसाब से 42 से 82 तक हो सकता है। तो पैराफिन वैक्स कुछ इसी प्रकार की होती है। तो जो आंसर होगा हमारा वो ए होगा, that is saturated hydrocarbon. Next question is carbon carbon double bond consist of. ये Hybridization के ऊपर, फिर से ये Hybridization के ऊपर ही ये क्वेश्चन का आंसर आप कर सकते हैं। कई बार कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड या कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में पूछा जाता है कि कितने सिग्मा और कितने पाई बॉन्ड्स हैं। तो याद कीजिए Hybridization जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हमने आपको ये स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से बना के दिखाया था। हमने कहा कि जो कार्बन है जब वो sp2 hybridization में होता है, डबल बॉन्ड बनाता है तो sp2 hybridization होता है। जब सिग्मा बॉन्ड जो दिखते हैं आपको डबल बॉन्ड्स में, सॉरी एक बॉन्ड जो बन रहा है डबल बॉन्ड में जो दो लाइनें दिख रही हैं उसमें पहली लाइन जो है वो सिग्मा बॉन्ड की है। क्यों? क्योंकि जो हमारा कार्बन का sp2 hybridise orbital है एक का, वो दूसरे वाले के साथ ओवरलैप करके सिग्मा बॉन्ड बनाता है। और जो p orbitals बचे हैं that p orbitals जो है वो साइड टू साइड ओवरलैपिंग करके एक पाई बॉन्ड जो है वो बना रहे होते हैं। तो जहाँ पर भी कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है वहाँ पर एक सिग्मा और एक पाई होता है। अगर यही ट्रिपल बॉन्ड में पूछा जाता है आपसे तो वहाँ पर दो p orbital side side overlapping करते हैं, तो हम कहते हैं कि दो पाई और एक sigma bond third triple bond में देखने को मिलता है, और डबल बॉन्ड में एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड होता है। तो जो आंसर होगा हमारा 1 sigma and 1 pi bond. क्यों? क्योंकि जो हमारा एल्कीन्स होते हैं वो sp2 hybridised होती हैं। Next question is the percentage P character in sp3 hybridization. ये भी काफ़ी पूछा जाता है, sp या sp2 hybridization में P या S का कैरेक्टर पूछता है। तो आप देख रहे हैं P 3 है और S 1 है, तो अगर इसको आप 100% में सिंपल मैथमेटिकली अगर भाग दे दीजिए तो आपको क्या पता चलेगा, या इसका परसेंटेज निकालिए 100 में तो क्या निकलेगा, S is will be the 25% और P क्योंकि 3 है इसीलिए P का जो परसेंटेज होगा वो क्या होगा, 75 होगा। The answer will be P character is will be the 75। जब अगर ये sp में पूछ रहा होता तो 50-50 होता, ठीक है, और अगर जो है आपका sp2 में पूछ रहा होता तो P character जो होता है वो 66% के करीब करीब होता है। Next question is the carbon carbon bond length in rank of increasing bond length is. जब हम लोग कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ देखते हैं तो हम ये बताना चाह रहे हैं कि डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड या सिंगल बॉन्ड में किसकी जो बॉन्ड लेंथ होगी वो बड़ी होगी, किसकी छोटी होगी और किसकी सबसे छोटी होगी। तो यहाँ पे इंक्रीजिंग लेंथ में हमसे पूछ रहा है, यानी सबसे छोटी फिर उससे बड़ी फिर उससे बड़ी। तो यहाँ पर अगर हम लोग एग्जाम्पल फिर से उसी को ले तो हम देख रहे हैं कि जो sp3 hybridization होती है तो सिंगल बॉन्ड बना रहता है, कार्बन कार्बन से दूरी रहती है। जब डबल बॉन्ड बनाते हैं तो थोड़ा पास आ जाते हैं। ट्रिपल बॉन्ड में दो पाई तो दो क्या नाम है पी ऑर्बिटल की साइड टू साइड ओवरलैपिंग होती है, ये भी Hybridization के ऊपर ही प्रश्न है, तो वो और पास आ जाते हैं। तो जितना पास आएंगे उतना ही क्या होगा आपका जो बॉन्ड नाम है लेंथ है वो क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। तो ट्रिपल बॉन्ड में सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ देखने को मिलेगी, डबल बॉन्ड में उससे बड़ी और सिंगल बॉन्ड में सबसे बड़ी, सबसे ज़्यादा लंबी। तो इसीलिए जो आंसर होगा हमारा वो डी होगा, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड फिर डबल बॉन्ड और उसके बाद फिर single bond. Next question is question number 12, select the incorrect statement regarding alkenes. Alkenes के रिगार्डिंग यानी कि सी डबल बॉन्ड सी वाले जो कंपाउंड्स होते हैं उसमें आपको देखना है कि इसमें कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। पहला, in alkenes the carbons are connected by pi bonds, बिल्कुल सही बात है, पाई बॉन्ड्स वहाँ पे बनते हैं। In alkenes have almost same physical properties as that of the alkanes. देखिए प्रॉपर्टीज जो होती है फिजिकल प्रॉपर्टीज लगभग लगभग सेम होती हैं दोनों की। Alkenes are less reactive than alkanes, नहीं, ये बात गलत है क्योंकि यहाँ पर अनसेचुरेशन या डबल बॉन्ड देखने को मिलता है तो उस डबल बॉन्ड की वजह से एडिशन रिएक्शन बहुत तेज़ी से ये देते हैं और अनसेचुरेशन होने की वजह से भी जो रिएक्शन या रिएक्टिविटी जो है इनकी वो एल्केन से ज़्यादा होती है। एल्कीन्स अंडरगो पॉलीमराइजेशन रिएक्शन, ये बात भी सही है। केवल और केवल जो सी ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है क्योंकि एल्कीन्स जो होती हैं वो more reactive than the carbon more reactive than the alkanes होती हैं क्योंकि यहाँ पर कार्बन और कार्बन के बीच में हमें डबल बॉन्ड देखने को मिलता है। Question number 13, 4 chloro but 1 ene is the name of which of the among following alkenes. अगर आपको स्ट्रक्चर दे करके कई बार नाम दे करके स्ट्रक्चर पूछ लेता है तो वैसा एक क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि 4 क्लोरो ब्यूट 1 ईन का एग्जाम्पल क्या होगा। तो IUPAC nomenclature के हिसाब से डबल बॉन्ड जो होता है वो हमारा, अगर डबल बॉन्ड और क्लोरो ग्रुप या ब्रोमो ग्रुप या हेलोजन लगे हुए हैं तो उसमें हम लोग प्रायोरिटी जो है वो डबल बॉन्ड को देते हैं। इसीलिए जो हमारा डी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जो गिनती हम करेंगे, जो नंबरिंग हम करेंगे वो कहाँ से करेंगे, इस साइड से करेंगे, डी ऑप्शन वाले के साइड से। तो पहले नंबर पे हमें डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा और चौथे नंबर पे हमको क्लोरो ग्रुप इसमें दिख रहा है। तो जो डी ऑप्शन होगा, जो ऑप्शन है वही जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा according to the IUPAC rules. Next question is which of the following reaction is common in alkenes. Alkenes में क्योंकि डबल बॉन्ड देखने को मिलता है और इस डबल बॉन्ड के होने की वजह से जो अनसेचुरेशन है, एल्कीन्स हो या एल्काइंस हो, वो जनरली एक रिएक्शन बहुत तेज़ी से देती हैं and these reactions are known as addition reaction. चाहे वो फ्री रेडिकल के द्वारा हो अगर परऑक्साइड के प्रेजेंस में हो रही है, या फिर वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो सकती है नॉर्मल कंडीशंस में। और ये काफ़ी अच्छी रिएक्शंस होती हैं, काफ़ी स्टीरियो स्पेसिफिक या स्टीरियो सेलेक्टिव टाइप की रिएक्शंस होती हैं और ये रिएक्शंस हमें एल्कीन्स में देखने को मिलती हैं एडिशन के फॉर्म में। तो जब हमारी मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से चलता है या फिर नॉर्मल कंडीशन में जब चलता है तो पाई बॉन्ड के ऊपर ब्रेकडाउन होती है और वहाँ पर जा कर के दो एटम्स जो हैं हमारे रिएक्टेंट के वो जुड़ जाते हैं, एडिशन रिएक्शन होती है। परऑक्साइड के प्रेजेंस में जब करते हैं तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से चलता है और फ्री रेडिकल्स एडिशन रिएक्शन जो है वो एल्कीन्स के द्वारा शो की जाती हैं। Next question is Ethylene on reaction with bromine forms which of the following product. जब हम लोग ब्रोमीन को लें, ब्रोमीन क्या होती है हमारी Br2, और वो जब रिएक्शन करती है इथाइलिन के यानी के साथ CH2 CH2 के साथ, तो क्या होगा, सिंपल अभी हमने बात की एडिशन रिएक्शन होगी। और इस एडिशन रिएक्शन में क्या होगा, ये ब्रोमीन जो है वो एक एक Br जो है दोनों कार्बन के ऊपर जुड़ जाएगा, डबल बॉन्ड खत्म हो जाएगा। तो जो हमारा ऑप्शन बी है it will be the right answer. इस तरीके की रिएक्शन को ही हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, क्योंकि यहाँ पे हेलोजन का एडिशन हो रहा है इसीलिए हम इसे कह सकते हैं electrophilic halogen reaction in the alkenes. और ऐसे कंडीशन में इथाइलिन डाईहेलाइड या डाई ब्रोमो इथेन जो है वो हमें प्राप्त होता है, डबल बॉन्ड जो है वो खत्म होता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। When propene reacts with HBr in the presence of peroxide it will rise to and the mechanism will be. अभी हमने डिस्कस किया कि किस प्रकार से जो है रिएक्शंस होती हैं प्रोपीन में या एल्कीन्स में। तो जब प्रोपीन है जो हमारा, उसका स्ट्रक्चर जब आप देखेंगे तो वो पता चलता है कि वो एक क्या नाम है सिमेट्रिकल एल्कीन्स है, जहाँ पर डबल बॉन्ड के दोनों तरफ नंबर ऑफ कार्बन्स की संख्या जो है वो सॉरी हाइड्रोजन की संख्या जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। दूसरी चीज़ जो HBr है हमारा वो भी एक अनसिमेट्रिकल है, because एक H+ और Br- देता है। अगर इन दोनों को हम रिएक्शन कराते और परऑक्साइड न डालते तो मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से जो प्रोडक्ट बनता हमारा वो 2 ब्रोमो प्रोपेन बनता। लेकिन जब हम लोग क्या नाम है परऑक्साइड डाल देते हैं तो परऑक्साइड के प्रेजेंस में ये फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होने लगती है। जो Br के फ्री रेडिकल निकलते हैं वो अटैक करते हैं CH2 के ऊपर, और जिसकी वजह से हमें एक सेकेंडरी फ्री रेडिकल जो बनता है जो कि मोर स्टेबल होता है। ये सेकेंडरी फ्री रेडिकल जो है जब HBr के ऊपर फिर से अटैक करता है तो हमें N-प्रोपाइल ब्रोमाइड जो है या N-ब्रोमोप्रोपेन जो है वो बन करके मिलता है, जो कि एक एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट के रूप में या एंटी मार्कोनिकॉफ मैकेनिज्म के द्वारा हम लोग समझ सकते हैं। तो जो आंसर होगा हमारा वो होगा C, that is N bromo propane. Next question is question number 17, the major product for the following reaction is. देखिए एक रिएक्शन आपके सामने है और पूछा जा रहा है कि मेजर प्रोडक्ट क्या है। इस तरीके के बहुत रिएक्शन जो है क्वेश्चन जो है वो आ सकते हैं। आप देखिए बस कुछ ध्यान दीजिए, आप देखिए कि ये एक जो है हमारे पास साइक्लो एल्कीन है, एल्कीन है क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक हमें साइक्लो एल्कीन दिख रही है, तो इस साइक्लो एल्कीन पे हम लोग HCl का रिएक्शन कराएंगे। सिंपल सी वही रिएक्शन है, यहाँ पर और कुछ आपने डाला है, परऑक्साइड वगैरह पड़ा नहीं है। तो मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से जो हमारा हाइड्रोजन होगा वो वहाँ जाएगा जहाँ पे पहले से हाइड्रोजन ज़्यादा था, ठीक है, उस डबल बॉन्ड वाले कार्बन के ऊपर, जो कि हमें नीचे वाला कार्बन दिख रहा है। और जो हमारी Cl होगी वो जाकर के उस कार्बन पे जुड़ेगी जहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या कम होगी, जिसकी वजह से जो आपका B product है वो बनेगा मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से, क्योंकि मोर स्टेबल कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट जो है वो B वाले केस में ही हमको बन करके मिलेगा। तो जो आंसर होगा वो B होगा। Next question is Which of the following concept explains Markovnikov rules as applied to the addition of HBr to 1 butene? 1 butene के ऊपर अगर HBr को आप ऐड करते हैं तो जो मैकेनिज्म है वो मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से चलती है। लेकिन मार्कोनिकॉफ रूल का जो कॉन्सेप्ट था, मार्कोनिकॉफ साहब ने कहा था कि जो पॉजिटिव पार्ट होता है वो वहाँ जाके जुड़ता है जहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या पहले से ज़्यादा होती है। उस ज़माने में उनको इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल जैसे शब्द नहीं थे, तो उनका ये कहने का मतलब था जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो वहाँ जाकर के जुड़ता है जहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या पहले ज़्यादा होती है। लेकिन जब हम लोग मॉलिक्यूलर थ्योरी वगैरह सब जान गए, हम मैकेनिज्म अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, तो हमने देखा कि जब इस तरीके की कोई रिएक्शन होती है तो जो आपका कार्बोकैटायंस बनते हैं, जैसे अभी हमने देखा था फ्री रेडिकल बन रहे थे, वैसे ही कार्बोकैटायंस बनते हैं जब हम लोग बिना पेरोक्साइड के प्रेजेंस में रिएक्शन को कराते हैं। ये कार्बोकैटायंस जो होते हैं वो प्राइमरी या सेकेंडरी, इन दोनों में से कोई भी बन सकता है। हमने पहले से जानते हैं जो कार्बोकैटायंस होते हैं अगर वो सेकेंडरी वाले हों तो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, प्राइमरी वाले कम स्टेबल होते हैं, टर्सरी वाले सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं। तो इस केस में इस तरीके की रिएक्शंस में सेकेंडरी कार्बोकैटायंस बनते हैं मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से, और तब जाकर के जो है रिएक्शन जो प्रोडक्ट बनता है वो मेजर प्रोडक्ट के रूप में हमें मिलता है। तो इसीलिए जो रिलेटिव स्टेबिलिटी है कार्बोकैटायंस की वो इन्फ्लुएंस करती है मार्कोनिकॉफ रूल को। Next question is identify the incorrect statement regarding conjugated double bonds in the alkane diene. 1,3 alkadiene have conjugated double bond. Compounds with a double bond exhibit this type of bond. 1,3 pentadiene is an example of this bond. The conjugated diene have the properties similar to that of the alkenes. बिल्कुल सही बात है, जो कंजुगेटेड डाइन्स होती हैं, चौथा ऑप्शन जो है हमारा वो सही है, क्योंकि वहाँ पर जो एल्कीन्स हैं वो बिल्कुल वैसी ही होती हैं जैसे कंजुगेटेड डाइन्स होता है। 1,3 पेंटाडाइन जो है it is also an example of conjugated double bond alkadiene. जो 1,3 एल्काडाइन है उनमें कंजुगेटेड डबल बॉन्ड्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि कंजुगेटेड का मतलब है एक डबल बॉन्ड फिर एक सिंगल बॉन्ड फिर एक डबल बॉन्ड, और ऐसा सिस्टम हमको 1,3 एल्काडाइन्स में भी देखने को मिलता है, और 1,3 पेंटाडाइन जो है उसका एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकती है। Compounds with a double bond exhibit this type of bond, ये गलत ऑप्शन है, क्योंकि जो बी जो आपने लिख रखा है स्टेटमेंट वो गलत है, क्योंकि the alkadiene या फिर जो कंजुगेटेड डबल बॉन्ड जो है दो बॉन्ड कम से कम होने चाहिए, और वो हमको कब दिखेगा, जब दो बॉन्ड्स हों। और यहाँ पे कह रहा है कि एक डबल बॉन्ड के साथ ही आपको इस तरीके के बॉन्ड देखने को मिलेंगे, जो कि गलत बात है। तो जो आंसर होगा हमारा वो बी होगा, क्योंकि कंपाउंड जिनके पास alternative double bonds and single bonds होते हैं उन्हें हम कंजुगेटेड डाइन्स या फिर कंजुगेटेड एल्काडाइन्स के नाम से जानते हैं। Next question is identify the incorrect statement regarding alkane dienes. Dienes has so क्या नाम है, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म, सही बात है, वो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो करती हैं, चाहे वो एक डबल बॉन्ड हो या दो डबल बॉन्ड हो, दोनों शो करती हैं। Conjugated dienes have better stability, Compare to other dienes, ये भी बात सही है क्योंकि Conjugated Dienes में रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन होता है और रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन की वजह से उनकी जो स्टेबिलिटी है वो अदर डाइंस से क्या हो जाती है, ज़्यादा होती है। डाइफिनोफाइल सपोर्ट्स एल्केडाइन, ये बात गलत है क्योंकि डाइइनोफाइल्स जो कि डाइइन लवर होते हैं, यानी कि जहाँ पे डबल बॉन्ड होगा उसके ऊपर तुरंत वो अटैक करते हैं, उसके साथ जुड़ करके डायल सेल्डर प्रोडक्ट बनाते हैं, डायल सेल्डर रिएक्शन कराते हैं, इसीलिए जो सी ऑप्शन है वो एक गलत बात है। और alkane dienes also undergo hydrobromination, ये बिल्कुल सही है क्योंकि वो एल्कीन्स जैसी रिएक्शन ही शो करते हैं। ठीक है, तो जो हमारा ऑप्शन सी है वो यहाँ पर जो होगा राइट आंसर होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जब भी डाइन्स होंगी उनके ऊपर डाइइनोफाइल तुरंत अटैक करते हैं और इस जुड़ने की वजह से वो एडक्ट प्रोडक्ट बनाते हैं और दो हमें सिग्मा बॉन्ड और एक नया पाई बॉन्ड जो है वो फॉर्मेशन होता है। इस तरीके की रिएक्शन को हम डायल सेल्डर रिएक्शन कहते हैं। और इसलिए जो, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि सपोर्ट करती है एल्काडाइन्स को डाइनोफाइल, ऐसा नहीं है, वो उसके ऊपर अटैक करती है और एडक्ट प्रोडक्ट बनाती है। Next question is conjugated dienes react with which among the following to form a cyclohexene. देखिए अभी अभी हमने देखा था पिछले वाले क्वेश्चन में कि जो हमारे डाइइनोफाइल्स हैं जो कि एल्कीन्स या एल्काइंस जैसे हो सकते हैं या फिर जो डाई इन लवर होते हैं वो तुरंत अटैक करते हैं किसके ऊपर, हमारे Conjugated Dienes के ऊपर, और जिसकी वजह से हमें एडक्ट प्रोडक्ट मिलता है। और इसलिए जो आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, डाइइनोफाइल होगा, लाइक एल्कीन्स और या alkynes. Next question is which of the following dienes undergo addition with the help of free radical chain mechanism in the presence of an organic peroxide. जैसे एल्कीन्स रिएक्शन दे रहे थे वैसे ही एल्काडाइन्स भी देती हैं, और अगर उसमें हम लोग पेरोक्साइड डाल दें तो वो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन जो है वो शो करना शुरू कर देती हैं। तो जो Conjugated Dienes हैं वो इसी तरीके की रिएक्शन शो करती हैं, जैसा कि आपके सामने ये रिएक्शन है। इसका जो मैकेनिज्म होता है बिल्कुल वैसे ही होता है, initiation, propagation and chain termination के रूप में। जब Br attack करता है एक डबल बॉन्ड के ऊपर और एक फ्री रेडिकल बनता है, मान लीजिए कि कार्बन नंबर 2 के ऊपर, तो वो रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन होता है, डबल बॉन्ड वापस शिफ्ट होता है और दो जो है हमें रेजोनेटिंग फॉर्म्स मिलते हैं, जहाँ पर एक पे दूसरे कार्बन के ऊपर जो है हमें फ्री रेडिकल मिल रहा है और एक में आखिरी यानी चौथे कार्बन पे मिल रहा है, जिसकी वजह से दो तरीके के प्रोडक्ट बन सकते हैं, 1,4 एडिशन प्रोडक्ट भी बन सकता है, 1,2 एडिशन प्रोडक्ट भी बन सकता है। और ये कब होता है, Conjugated Dienes में, जब हम लोग ऑर्गेनिक पेरोक्साइड के साथ एडिशन रिएक्शंस कराने की कोशिश करते हैं। तो जो आंसर होगा वो हमारा डी होगा। Next question is what is the reactive intermediate of the reaction of 1,3 butadiene with HBr and results in 1,2 and 1,4 addition. तो जब भी दो डाइन्स होगा, मतलब कि Conjugated Dienes होंगी, तो हमेशा क्या होता है कि अगर पेरोक्साइड डाला तो फ्री रेडिकल बनेगा, जैसा अभी आपने देखा। अगर आप नॉर्मल कंडीशन में कराएंगे तो कुछ इस प्रकार से होगा और आपको कार्बोकैटायन बनेंगे। कार्बोकैटायन जो बनेंगे वो प्राइमरी वाले भी बनेंगे, सेकेंडरी भी बनेंगे, दोनों आपस में जब इंटरचेंज होगा तो एक प्राइमरी होगा एक सेकेंडरी होगा। अभी हम लोग फिर से बात करें कि जो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी होती है प्राइमरी वाले की कम होती है, सेकेंडरी वाले की ज़्यादा होती है, इसीलिए सेकेंडरी वाले के ऊपर अटैक करके ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा। जब हम लोग लेस टेम्परेचर पे रिएक्शन को कराते हैं तो जनरली जो होता है हमारा लेस स्टेबल प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, यानी 1,2 एडिशन प्रोडक्ट ज़्यादा बनता है, और इस तरीके के प्रोडक्ट को हम लोग काइनेटिक प्रोडक्ट के नाम से जानते हैं। जबकि हम 1,4 एडिशन रिएक्शन तब कराते हैं जब थोड़ा सा हाई टेम्परेचर या रूम टेम्परेचर पे जब रिएक्शन होती है, तब जो प्रोडक्ट बनता है जनरली वो मोस्ट स्टेबल एल्कीन होता है, क्योंकि वो मोस्ट स्टेबल लीस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन को यूज़ करके बनता है, यानी कि 1,4 एडिशन प्रोडक्ट वो जब ज़्यादा बने तो उसे हम क्या कहते हैं, थर्मोडायनेमिक प्रोडक्ट के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पे जो प्रश्न था उसके हिसाब से हम लोग तो बात तो काफ़ी कर लिए, क्योंकि ये इस पर कई प्रश्न बन सकते हैं, लेकिन जो हमारी रिएक्टिव इंटरमीडिएट बनती है 1,3 ब्यूटाडाइन की, जब HBr के साथ हम रिएक्शन कराते हैं, चाहे वो 1,2 हो चाहे 1,4 एडिशन हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, एक हमारा एलाइलिक कार्बोकैटायन जो है वो बनता है, यानी कि जो डी ऑप्शन है it will be the right answer. Question number 24, 1,3 butadiene react with bromine under high temperature. जब हाई टेम्परेचर पे जाएगी तो अभी अभी हमने देखा था कि 1,4 जो प्रोडक्ट है वो ज़्यादा बनता है। लो टेम्परेचर पे जब करते हैं, 0 डिग्री पे करते हैं या माइनस में करते हैं, जिसे हम काइनेटिक कंट्रोल करते हैं, तब हमारा 1,2 प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा बनता है। इसीलिए यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा 1,4 प्रोडक्ट, यानी कि 1,4 dibromo 2 butene, that is 2 option. Next question is which type of stereochemistry will seen when Br2 is added to alkene. जब Br2 जो है वो ऐड करता है एल्कीन्स के ऊपर, तो जनरली वो एक सेम ग्रुप होने की वजह से वो अलग अलग डायरेक्शन से अटैक करता है, यानी कि जो Br है वो एक Br ऊपर से अटैक करेगा एक नीचे से, क्योंकि वो दोनों सेम है तो दूरी बना करके रखेंगे। क्योंकि अभी हमने मैकेनिज्म में देखा कि एक कार्बोकैटायन बनता है, तो ये जब कार्बोकैटायन बनेगा तो वो सेम साइड के होने की वजह से या सेम जैसा होने की वजह से Br दोनों अलग अलग साइड से अटैक करेगा। इसीलिए अगर सिस और ट्रांस 2 ब्यूटीन में अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो हमें सिस वाले के साथ जो है वो रेसमिक मिक्सचर मिलता है और ट्रांस वाले के साथ हमें मीजो कंपाउंड मिलता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है, ये हमने सेकेंड ईयर के लिए भी बताया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसीलिए क्योंकि ये stereo specifically anti reaction जो है वो इस तरीके की रिएक्शंस को बोलते हैं, क्योंकि वो डिफरेंट फेजेस से या दोनों अलग अलग तरफ से आकर के अटैक कर रहे हैं। तो इसे जब सेम साइड से अटैक होता है, जैसे कि OH ग्रुप के HOH या HBr के केस में हो सकता है, लेकिन Br2 के केस में, हेलोजन के केस में क्या होता है, ये एंटी एडिशन होता है, दोनों अलग अलग साइड से आकर के अटैक करते हैं। इसीलिए जो आंसर होगा हमारा वो stereo specifically anti addition reaction होगा। तो ये थे आज के हमारे 25 क्वेश्चंस जिनका आंसर्स भी और एक्सप्लेनेशंस भी हमने देखे। इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे आप उसको कर सकते हैं। अगर आपके कोई और प्रश्न हैं, कोई सजेशंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम उन्हें आंसर करने की कोशिश करेंगे और अगले वीडियोस में उसको ज़रूर ऐड भी करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसका PDF भी कुछ दिनों में मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूँगा।